हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम इस वीडियो में जानेंगे CRPF अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं या आप CRPF में जॉब करना चाहते हैं तो किस तरह से इसका पूरा प्रोसेस रहता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, सैलरी क्या रहती है, किस किस पोस्ट के लिए आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगी। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल पर, देन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और CRPF आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं या आपका सपना है CRPF में जॉब लेने का, तब आप किस तरह से इसके लिए किस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं, किस किस पोस्ट पर यहाँ पर आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, इसके बारे में हम पूरी जानकारी देखते हैं। सो, सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं CRPF है क्या, व्हाट इज़ CRPF. CRPF का फुल फॉर्म है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, या हम हिंदी में इसको कहें केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। CRPF का फुल फॉर्म होता है। CRPF गृह मंत्रालय के तहत आने वाला अर्धसैनिक बल है। CRPF राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कानून और व्यवस्था बनाए रखने में पुलिस संचालन में सहायता करती है। राज्यों में जब चुनाव होते हैं उस समय किसी भी तरह की कोई हिंसा ना हो उसके लिए भी CRPF तैनात की जाती है। भीड़, दंगों, अशांत क्षेत्रों में सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने के लिए CRPF तैनात की जाती है। इसके अलावा बड़े-बड़े प्रतिष्ठानों की सुरक्षा के लिए भी CRPF ही तैनात रहती है। CRPF 244 के ऊपर इसकी बटालियन है। इसके साथ ये सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है। चलिए अब हम यहाँ पर देखते हैं कि आप CRPF join कैसे कर सकते हैं या आप इसमें जॉब कैसे ले सकते हैं। CRPF join करने के लिए वैकेंसीज निकलती हैं अलग-अलग पोस्ट पर, जैसे कि assistant commandant, sub inspector, constable, ASI, head constable. तो ये वैकेंसीज आती हैं, आप जिसके लिए भी एलिजिबल रहते हैं उस हिसाब से आप इनमें आवेदन कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर में अगर हम देखें तो फर्स्ट इसका written exam, physical exam, medical test and interview होता है। अब ये जो सिलेक्शन प्रोसीजर है पोस्ट के अकॉर्डिंग अलग-अलग रहता है। किसी में इंटरव्यू रहता है किसी पोस्ट के लिए और किसी पोस्ट के लिए इंटरव्यू नहीं रहता है। जैसे कि असिस्टेंट कमांडेंट जो पोस्ट है उसके लिए इंटरव्यू रखा जाएगा। साथ ही किसी किसी पोस्ट के लिए पहले रिटन एग्जाम होता है एंड बाद में फिजिकल होता है। लेकिन कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिसमें पहले फिजिकल लिया जाता है और उसके बाद रिटन एग्जाम लिया जाता है। तो ये आप जिस भी पोस्ट के लिए जब वैकेंसीज आती हैं, आप जिसके लिए भी अप्लाई कर रहे हैं, तो नोटिफिकेशन में आपको ये क्लियर कर दिया जाएगा कि पहले आपका फिजिकल होगा या रिटन होगा। जैसा कि मैंने बताया अलग-अलग पोस्ट के लिए आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग ये जो सिलेक्शन प्रोसीजर है रिटर्न, फिजिकल, मेडिकल, इंटरव्यू उसी बेस पर रहता है। तो आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके नोटिफिकेशन में आपको क्लियर कर दिया जाएगा। अब हम नेक्स्ट यहाँ पर देखें कांस्टेबल GD अगर हम लेकर चलें, कांस्टेबल GD के लिए आप एलिजिबल हैं या आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका यहाँ पर मिनिमम 10th पास होना ज़रूरी है। आप 10th पास हैं तब आप इसके लिए एलिजिबल हैं। एज लिमिट है GD स्टाफ में कांस्टेबल के लिए 18 से 25 साल, ये जनरल कैटेगरीज के लिए है। जो रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट रहते हैं उनको रिलैक्सेशन दिया जाता है, सो 30 से 35 साल तक एज लिमिट रहती है। अब यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसीजर, तो यहाँ पर पहले फिजिकल होगा, देन रिटन होगा एंड देन मेडिकल टेस्ट।
इसके अलावा कुछ फिजिकल रिक्वायरमेंट रहती है, जैसे कि मेल कैंडिडेट के लिए हाइट 170 सेंटीमीटर, फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होती है, जनरल के लिए रखी गई है। फिजिकल टेस्ट में आपसे दौड़, लंबी कूद, ऊंची कूद ये सब करवाया जाता है। लंबी कूद और ऊंची कूद के लिए थ्री चांसेस आपको दी जाती है। अगर आप इसमें क्वालिफाई करते हैं थ्री चांसेस में, देन आपका सिलेक्शन कर लिया जाता है रिटन एग्जाम के लिए। लेकिन अगर आप इसमें नहीं कर पाते हैं तीनों चांस में तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। अब हम देखते हैं कि इस पर जो एग्जाम पैटर्न होता है वो क्या होता है। तो एमसीक्यू टाइप से यहाँ पर क्वेश्चंस रहते हैं, आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं। एंड यहाँ पर जो आपको टॉपिक तैयार करने होते हैं वो GK, general knowledge, general intelligence, mathematics, Hindi, English. और ये सारा जो रहता है पैटर्न वो 10th के बेस पर रहता है, 10th लेवल का रहता है, क्योंकि यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है मिनिमम 10th पास है, 10th लेवल का ये रहता है। तो आपको ये, ये सब्जेक्ट्स हैं जो मैं आपको बता रही हूँ, इन पर आपको अपनी स्ट्रॉन्ग करने होंगे। ये सारे सब्जेक्ट्स आपको इनको स्टडी करना होगा, general Hindi, English, general intelligence, math and GK. इसके लिए आप घर पर ही बुक लेकर के, कोई अच्छी सी बुक लेकर के घर पर भी इसकी तैयारी कर सकते हैं। कोई ज़्यादा टफ एग्ज़ाम नहीं होता है GD कांस्टेबल के लिए। सो ये है आपका एग्ज़ाम पैटर्न। अब हम यहाँ पर सैलरी देखते हैं। तो जो GD कांस्टेबल के लिए मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ, तो यहाँ पर आपकी जो स्टार्टिंग सैलरी रहती है वो इक्कीस हज़ार सात सौ से रखी गई है। जब आप ज्वाइन होते हैं तो स्टार्टिंग सैलरी आपकी इक्कीस हज़ार सात सौ है और साथ में आपको अलाउंसेज भी दिए जाते हैं। फैसिलिटीज़ जो रहती हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो प्रोवाइड करा कराई जाती हैं वो भी आपको यहाँ पर रहती हैं। अलाउंसेस काफ़ी ज़्यादा आपको दिए जाते हैं। सो फ्रेंड्स, ये जानकारी थी CRPF अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो क्या पूरी प्रोसेस रहती है, किस किस पोस्ट पर आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। मैंने कोशिश की है आपको इस वीडियो में ये सब अच्छे से एक्सप्लेन करने की, ताकि आपको CRPF अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाएँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और शेयर जरूर कर लीजिएगा जिसको भी इसकी ज़रूरत है अपने फ्रेंड्स या रिलेटिव्स के साथ। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन भी टाइम से मिल सके। Thank you.